Madhy Pradesh की राजधानी Bhopal से लगे Raisen जिले के गौहरगंज में मां-बाप से बिछड़े 3 Hindu बच्चों को Muslim बनाने का मामला सामने आया है। तीनों बच्चे भाई बहन हैं जो साल 2020 में कोविड के चलते लगे पहले लॉकडाउन के दौरान अपने मां-बाप से बिछड़ गए थे। Raisen के गोदी शिशु गृह गौहरगंज में रहने वाले इन बच्चों के पिता मंडी दीप में एक फैक्ट्री में गार्ड हैं। आपसी विवाद के बाद मां और पिता साथ नहीं रहते। मां बच्चों को लेकर Bhopal चली गई थी। यहां वो ताजुल मस्जिद के पास किसी Muslim फकीर के साथ भीख मांगने लगी और कोविड में बच्चे मां से बिछड़ गए। Bhopal की मातृ छाया नाम की एनजीओ को बच्चे लावारिस नजर आए। एनजीओ ने बच्चों को बाल कल्याण समिति Bhopal के सामने पेश किया। बाल कल्याण समिति Bhopal ने ये केस Raisen बाल कल्याण समिति के पास ट्रांसफर कर दिया, क्योंकि मामला Raisen जिले का था। बाल कल्याण समिति Raisen ने इन बच्चों को गोदी शिशु गृह गौहरगंज को तब तक के लिए हवाले कर दिया जब तक इनके पेरेंट्स नहीं मिल जाते। जांच में पता चला कि बच्चों के माता-पिता Hindu हैं। जांच में पता चला कि बच्चों के माता-पिता Hindu हैं। इसके बावजूद शिशु गृह संचालक हसीन परवेज ने उनका नाम परिवर्तित न कर स्कूल और आधार कार्ड पर उनका नाम Muslim ही लिखवा दिया। हालांकि हसीन परवेज खुद पर लग रहे आरोपों से इंकार कर रहे हैं।
मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि ये कैसे ये सारा मामला बन रहा है और कैसे मामला चल रहा है, क्योंकि जिस दिन बच्चा मिला है पहले दिन, उस दिन भी बच्चे का वही नाम है। यानी कि जब Bhopal में मिला है, 8 महीने मातृ छाया में रहा, वहाँ भी बच्चों का वही नाम है। शिशु गृह गौहरगंज में बच्चा है, यहाँ भी बच्चे का वही नाम है। इस
माता पिता का जब आपको पता चला था कि ये Hindu हैं, तो आपने इनके नाम परिवर्तन कराने के लिए क्या प्रयास किए?
माननीय CWC को इसमें आदेश जारी करना चाहिए है। CWC माननीय आदेश जारी कर देगा तो बच्चों के नाम परिवर्तित हो जाएंगे।
कुल मिला के आप ये कहना चाहते हैं कि गलती पूरी CWC की है, आपकी नहीं।
नहीं, गलती किसी की नहीं, मैं अपनी नहीं या किसी की नहीं, मैं तो अपना पक्ष रख सकता हूँ।
मामले का खुलासा तब हुआ जब शिकायत पर राष्ट्रीय बाल आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो इस शिशु गृह का निरीक्षण करने पहुंच गए। बाल आयोग ने शिशु गृह के संचालक हसीन परवेज को इस मामले में आरोपी बनाया है।
ऑफ चिल्ड्रन का उल्लंघन है, भारत के संविधान का उल्लंघन है, इंडियन पीनल कोड के और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के विभिन्न प्रावधानों के उल्लंघन की ओर इस विषय को आकर्षित करता है। हमने DPO से मौके पे बोला कि सारे कागज यहाँ से ले लीजिए। हमने यहाँ के पुलिस अधीक्षक से फोन पर बातचीत की। DPO को वर्बल निर्देश दिए हैं कि FIR दर्ज कराएं, बच्चों को उनके परिवार को ढूंढकर रिस्टोर करें और इस प्रकार की जो संस्था का संचालन कर रहा है परवेज उसका नाम है, उसके विरुद्ध FIR दर्ज करें।
बता दें कि तीनों बच्चे बीते 3 साल से गौहरगंज में सरकारी अनुदान पर चलने वाले शिशु गृह में रह रहे हैं। बच्चे हिंदू हैं और पिछड़ा वर्ग से हैं। इनकी उम्र 4, 6 और 8 साल है। इनमें 2 बहन और एक भाई है। फिलहाल क्योंकि मामले में एफआईआर दर्ज हो चुकी है, अब उम्मीद की जानी चाहिए कि जो भी इसके लिए जिम्मेदार है उन पर कठोर एक्शन हो। टाइम्स now Navbharat digital की रिपोर्ट।